टेक्निकल एग्जाम से रिलेटेड सभी प्रकार की वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारी वीडियोस सबसे पहले। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका QES TECHNICAL ACADEMY में और मैं हूं सुनील और आप देख रहे हैं ONLINE STUDY AT QES। जैसा कि दोस्तों आप मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि loco pilot के पेपर टू के लिए हम लोग टेक्निकल वीडियोस लाने वाले हैं, इसलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आप देख सकें हमारी वीडियोस सबसे पहले। और दोस्तों हमें कमेंट करके बताएं कि आपने loco pilot के फॉर्म में कौन सी एग्जाम ट्रेड भरी है ताकि हम लोग उसी पर टेक्निकल वीडियोस बनाएं। और आज के वीडियो में आप देखेंगे कि 17 अगस्त को loco pilot का जो पेपर हुआ था उसमें सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर के जितने भी प्रश्न पूछे गए थे वो सब मैं आपके लिए लाया हूं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है दोस्तों, आधुनिक आवर्त सारणी किसके आधार पर बनाई गई थी? तो आधुनिक आवर्त सारणी जो है वो एटॉमिक नंबर के आधार पर बनाई गई थी, एटॉमिक नंबर के आधार पर। नोकिया कंपनी के वर्तमान सीईओ कौन हैं? नोकिया कंपनी के वर्तमान सीईओ हैं राजीव सूरी। कौन है दोस्तों? Rajiv Suri. Best chief minister और आइडल चीफ मिनिस्टर के अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों बेस्ट चीफ मिनिस्टर के अवार्ड से वसुंधरा राजे को सम्मानित किया गया था, जो कि राजस्थान की मुख्यमंत्री हैं। और आइडल चीफ मिनिस्टर के अवार्ड से नवीन पटनायक को सम्मानित किया गया था, जो कि उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं। मास्टर कार्ड के वर्तमान सीईओ कौन हैं? मास्टर कार्ड के वर्तमान सीईओ कौन हैं? तो वो हैं अजय पाल जी। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि आज शुक्रवार है तो 30 दिन बाद कौन सा दिन होगा? तो दोस्तों ये कैलेंडर का क्वेश्चन है और रीजनिंग में आता है। तो यदि आज शुक्रवार है तो 30 दिन बाद जो दिन होगा वो होगा रविवार। और इसको निकालने के लिए दोस्तों हमारे पास ट्रिक होती है कि 30 दिन बाद के बारे में पूछ रहा है तो 30 को हम वीक के डेज होते हैं 7, तो 7 से भाग देंगे और जितना रिमाइंडर बचेगा, यानी कि रिमाइंडर बचेगा 2, तो जितना रिमाइंडर बचेगा शुक्रवार को 2 दिन आगे कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा रविवार। अगला क्वेश्चन है, 15 फरवरी 2018 को गुरुवार था तो 15 फरवरी 2019 को कौन सा दिन होगा? तो 15 फरवरी 2018 को यदि आप गुरुवार था तो 15 फरवरी 2019 को जो दिन होगा वो होगा शुक्रवार। दोस्तों इसमें भी हम देखते हैं कि 2018 जो है हमारा वो लीप ईयर नहीं है, और जब कोई भी ईयर वो लीप ईयर ना हो तो हम उसमें एक दिन आगे बढ़ा देते हैं, ठीक है। और यदि ये 2018 जो साल दिया है वो अगर लीप ईयर होता तो हम दो दिन आगे कर देते, लेकिन क्योंकि ये लीप ईयर नहीं है इसलिए हम क्या करेंगे, इसको प्लस वन कर देंगे, यानी एक दिन आगे बढ़ा देंगे। तो गुरुवार को एक दिन आगे बढ़ाएंगे तो क्या आएगा, शुक्रवार। अगला क्वेश्चन है, पौधों में परमानेंट टिश्यू निम्न में से कौन है? तो पौधों में परमानेंट टिश्यू निम्न में से पेरेन्काइमा है। क्या है? पेरेन्काइमा। अगला क्वेश्चन है, पौधे के किस भाग से बीज बनता है? पौधे के किस भाग से बीज बनता है? तो वो बनता है ओव्यूल या ओवरी से, ओव्यूल या ओवरी से। मनुष्य शरीर में स्पाइनल नर्व्स कितनी होती हैं? तो वो होती हैं दोस्तों 32। आगे बढ़ते हैं, मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन सी होती है? तो वो होती है दोस्तों महाधमनी, जिसका काम होता है हृदय से शरीर को रक्त पहुंचाना, यानी हृदय से पूरे शरीर को रक्त पहुंचाना इस धमनी का काम होता है, जो कि शरीर की सबसे बड़ी धमनी होती है। अगला क्वेश्चन है, लार किसके पाचन में मदद करता है? लार जो पाचन में मदद करता है वो कार्बोहाइड्रेट के पाचन में मदद करता है, जिसको स्टार्च भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, विद्युत ऊष्मक में कौन सा धातु प्रयोग किया जाता है? तो विद्युत ऊष्मक में जो धातु प्रयोग किया जाता है वो है निक्रोम। इलेक्ट्रिक आयरन में भी प्रयोग होता है ये निक्रोम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन को क्या माना जाता है? तो प्रोटीन को दोस्तों प्रोटीन खंड भी माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, नींद की बीमारी किसके कारण होती है? तो नींद की बीमारी जो है दोस्तों ट्रिपेनोसोमा ब्रूसी, ये एक प्रोटोजोआ है, इसके कारण नींद की बीमारी होती है। आगे देखते हैं, जर्मन सिल्वर कौन से धातु से मिलकर बना होता है? तो दोस्तों जर्मन सिल्वर जो है वो तांबा, जस्ता और निकल से मिलकर के बना होता है। लोहे में जंग लगने से कौन से कारक उत्तरदायी होते हैं? तो लोहे में जंग लगने के लिए कौन से कारक उत्तरदायी होते हैं? तो वो होते हैं ऑक्सीजन और जलवायु, ऑक्सीजन और जलवायु। हवा में कौन सी निष्क्रिय गैस का अनुपात सबसे अधिक होता है? तो हवा में कौन सी निष्क्रिय गैस का अनुपात सबसे अधिक होता है? तो वो गैस होती है दोस्तों आर्गन। वनस्पति तेल को घी में किस प्रक्रिया द्वारा बदला जाता है? वनस्पति तेल को घी में किस प्रक्रिया द्वारा बदला जाता है? तो वो बदला जाता है दोस्तों हाइड्रोजनीकरण से, हाइड्रोजनीकरण से। अगला देखते हैं, आंवला में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो आंवला में विटामिन पाया जाता है विटामिन सी। दोस्तों जो हमारे खट्टे पदार्थ होते हैं उनमें सभी में विटामिन सी पाया जाता है।
एंजाइम मूल रूप से किससे बने होते हैं? तो एंजाइम जो बने होते हैं मूल रूप से वो प्रोटीन से बने होते हैं। किससे? प्रोटीन से। सबसे बड़ी श्वेत रुधिर कणिका कौन सी होती है? तो वो होती है दोस्तों मोनोसाइट। कौन सी होती है? मोनोसाइट। अगला क्वेश्चन है एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी किसके अध्ययन से संबंधित है? तो एंटोमोलॉजी जो है वो कीटों के अध्ययन से संबंधित होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है होम्योपैथी के जनक कौन है? तो होम्योपैथी के जनक जो है वो है सैमुअल हैनीमैन। कौन है? सैमुअल हैनीमैन। भारत और श्रीलंका के बीच कौन सा मिलिट्री सैन्य अभ्यास हुआ है? तो वो मिलिट्री सैन्य अभ्यास जो कि भारत और श्रीलंका के बीच हुआ है उसका नाम है दोस्तों मित्र शक्ति। क्या नाम है? मित्र शक्ति। आगे देखते हैं, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर। दोस्तों यहाँ मैं आपको बता दूं कि आजकल एग्जाम में मुख्यमंत्री बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, ज़रूर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए आप लोग सभी राज्य के मुख्यमंत्री को याद कर लें अच्छे से, <coughs> तो आपका एक जो है क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पोलियो वैक्सीन का खोज किसने किया था? पोलियो वैक्सीन का खोज किसने किया था? तो वो किया था अल्बर्ट साबिन ने। किसने किया था? अल्बर्ट साबिन ने। हॉकी का एशिया कप किसने जीता था? हॉकी का एशिया, एशिया कप जो जीता था वो जीता था भारत ने और वो हुआ था ढाका में। बुकर पुरस्कार 2017 किसने जीता था? तो 2017 का बुकर पुरस्कार जीता था जॉन सैंडर्स ने। किसने? जॉन सैंडर्स ने। और 2018 वाला किसने जीता है? आलका टुकुरजुक। किसने? आलका टुकुरजुक ने। पैन का पूरा नाम क्या है? तो पैन का पूरा नाम है दोस्तों परमानेंट अकाउंट नंबर। क्या नाम है? Permanent account number. Sita warrior किताब के लेखक कौन है? तो सीता वॉरियर किताब के लेखक हैं अमीश त्रिपाठी। अमीश त्रिपाठी। आगे बढ़ते हैं, फीफा अंडर 17 विनर कौन है? फीफा अंडर 17 विनर है इंग्लैंड। और फीफा अंडर 17 कहाँ हुआ था दोस्तों? भारत में हुआ था। सिल्क रोड प्रोजेक्ट यानी कि समिट में किस भारतीय तबला वादक ने प्रस्तुति दी थी? तो वो दी थी संदीप ने। किसने? संदीप ने। नेपाल के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हैं दोस्तों केपी शर्मा ओली। केपी शर्मा ओली। महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? तो महाराष्ट्र के गवर्नर हैं चिन्नामनेनी विद्यासागर राव। चिन्नामनेनी विद्यासागर राव। सेंसर बोर्ड के चेयरमैन कौन है? सेंसर बोर्ड के चेयरमैन हैं प्रसून जोशी। ग्यारह बज के बीस मिनट पर कितना कोण बनेगा? तो ग्यारह बज के बीस मिनट पर जो कोण बनेगा वो बनेगा टू ट्वेंटी डिग्री। दोस्तों यहाँ मैं आपको बता दूं कि ये घड़ी का क्वेश्चन है और घड़ी का क्वेश्चन निकालने के लिए हम कुछ इस प्रकार से निकालते हैं कि ये देखिए, मान लीजिए कि ये एक वॉच है और ग्यारह बीस, तो आपको इसमें देखना है सबसे पहले जो कंप्लीट आवर है वो कितना है। तो कंप्लीट आवर जो है वो कितना है? वो इलेवन है। कितना है? इलेवन।
इलेवन है। तो आपको हमारे जो आवर यानी कि आवर वाली जो सुई होती है उसकी जो चाल होती है यानी स्पीड होती है वो एक घंटे में 30 डिग्री आगे बढ़ जाती है। और ये शुरू होती है कहाँ से? 12 से, 12 से शुरू होती है, ठीक है। तो आप देखेंगे कितने घंटे बीत चुके हैं, 11 घंटे बीत चुके हैं, ठीक है। और एक घंटे में कितनी चलती है? 30 डिग्री चलती है। तो 11 घंटे में कितनी चलेगी? 330 डिग्री, ठीक है। और वहीं आवर की सुई एक मिनट में हाफ डिग्री मूव करती है, ठीक है। तो कितने मिनट हो चुके हैं? 20 मिनट हो चुके हैं। तो 20 मिनट में कितनी मूव करेगी? One by two into twenty, तो ये हो जाएगा आपका कितना, प्लस टेन डिग्री और आगे बढ़ जाएगी ये 20 मिनट में, तो टोटल हो जाएगा 340 डिग्री आगे बढ़ चुकी होगी ये, ठीक है। अब मिनट की बात करें तो मिनट की जो चाल होती है वो होती है एक मिनट में 6 डिग्री मूव करती है। तो कितने मिनट हो चुके हैं? 20 मिनट हो चुके हैं। तो 20 मिनट हो चुके हैं और एक मिनट में कितनी चलती है? 6 मिनट। तो 20 मिनट में कितनी चलेगी? 120। कितनी चलेगी? 120 डिग्री। तो आप क्या करेंगे, इस 340 में से 120 डिग्री को माइनस कर देंगे, तो आंसर क्या बचेगा? 0 2 2, तो आंसर हो जाएगा आपका 220 डिग्री। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यदि पीएच वैल्यू 7 से 14 तक बढ़ाई जाए तो क्या होगा? तो आयन H प्लस वैल्यू घटेगी। आयन H प्लस की वैल्यू क्या होगी? घटेगी। यदि पीएच मान 7 से बढ़ेगा तो आयन H प्लस की वैल्यू घटेगी। सोयाबीन सबसे ज्यादा किस प्रदेश में पैदा होती है? तो सोयाबीन जो होती है वो सबसे ज्यादा कहाँ होती है? मध्य प्रदेश में होती है। ग्रेमी अवार्ड किसको मिला है? ग्रेमी अवार्ड जो मिला है वो संदीप दास को मिला है। पौधों में पानी का ऊपर चढ़ना किसके कारण होता है? तो वो होता है केशिकत्व, इसको कैपिलरी कहते हैं। किसको कैपिलरी कहते हैं? कैपिलरी के कारण पौधों में पानी ऊपर चढ़ता है। विप्रो के सीईओ कौन है? तो विप्रो के सीईओ हैं अबिदाली जेड नीमचवाला। अबिदाली जेड नीमचवाला। ध्वनि किस पर निर्भर करती है? तो ध्वनि निर्भर करती है दोस्तों पिच पर। आगे बढ़ते हैं, मानव शरीर में कशेरुओं की संख्या कितनी होती है? कशेरुओं की संख्या होती है तैतीस, थर्टी थ्री। आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? आरबीसी का जीवन काल होता है 120। एशिया कप 2017 में भारत ने किस देश को हराया था? तो वो हराया था दोस्तों मलेशिया को। कौन सा विटामिन जल में घुलनशील नहीं होता? तो जल में जो घुलनशील विटामिन नहीं है वो दोस्तों आपके ये हैं के ई डी ए, इसको आप ट्रिक से याद कर सकते हैं कीड़ा। और जो घुलनशील होते हैं वो होते हैं बी और सी।
अगला क्वेश्चन है 7.2 से 10 तक पीएच मान बढ़ाने से क्या प्रभाव पड़ता है? पीएच मान 7.2 से अगर 10 तक बढ़ाया जाए तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जो अम्ल है वो अम्ल की जो क्षारीय प्रवृत्ति है वो बढ़ जाती है, क्षारीय प्रवृत्ति बढ़ जाती है यदि पीएच मान को बढ़ाया जाए तो। आगे बढ़ते हैं, विद्युत किस रूप में परिपथ में गमन करता है? तो विद्युत जो है वो इलेक्ट्रॉन के रूप में परिपथ में गमन करता है। किसी चीज के चलने या रुकने में किस गुण का अस्तित्व होता है? तो किसी चीज के चलने और रुकने में दोस्तों वो जड़त्व के कारण चलती और रुकती है। परमाणु सिद्धांत किसने दिया था? तो परमाणु सिद्धांत दिया था जॉन डाल्टन ने। किसने दिया था? जॉन डाल्टन ने। ट्रांसफॉर्मिंग सीएम ऑफ इंडिया पुरस्कार किसको मिला है? तो वो मिला है के चंद्रशेखर राव को, के चंद्रशेखर राव को। आगे बढ़ते हैं, दिल्ली डेयरडेविल्स के मालिक कौन है? ये आईपीएल टीम है दोस्तों दिल्ली डेयरडेविल्स, इसके मालिक कौन है? जीएमआर ग्रुप और जेएसडब्ल्यू ग्रुप, ये दो ग्रुप हैं जो दिल्ली डेयरडेविल्स के मालिक हैं। वहीं किसी और जोन में ये भी पूछा गया था कि मुंबई आईपीएल टीम के मालिक कौन है? तो मुंबई आईपीएल टीम के मालिक हैं मुकेश अंबानी और रिलायंस इंडस्ट्रीज, रिलायंस इंडस्ट्रीज। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का जन्म किस राज्य में हुआ था? तो रामनाथ कोविंद जो हमारे राष्ट्रपति जी हैं उनका जो जन्म हुआ था वो उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में हुआ था। वो बिहार के गवर्नर भी रहे। अगला क्वेश्चन है, फ्लिपकार्ट कंपनी के सीईओ कौन है? तो फ्लिपकार्ट कंपनी के सीईओ हैं कल्याण कृष्णमूर्ति। कौन है? कल्याण कृष्णमूर्ति। दोस्तों एग्जाम में सीईओ अक्सर पूछे जा रहे हैं, तो आप सीईओ बहुत सारी कंपनीज के याद कर लें ताकि आपका एक और नंबर कंठस्थ हो जाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो राजस्थान टूरिज्म के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो हैं इरफान खान। रणजी ट्रॉफी 2018 का खिताब किसने जीता था? रणजी ट्रॉफी 2018 का खिताब किसने जीता है? विदर्भ ने। और किसको हराकर जीता है? वो दिल्ली को हराकर जीता है। गुरु शिखर पर्वत अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो वो दोस्तों अरावली पर्वत श्रृंखला में आता है और सिरोही पर्वत के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर है वो? राजस्थान में है। कहाँ है? राजस्थान में। खून का थक्का न जमना किस विटामिन की कमी से होता है? तो वो विटामिन के की कमी से खून का थक्का दोस्तों नहीं जमता है। अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वीय त्वरण जी का मान कितना होता है? बहुत आसान क्वेश्चन है दोस्तों, सभी को पता होगा, इसका मान होता है 9.8। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, गतिज ऊर्जा का सूत्र क्या है? ये भी I think सबको पता होना चाहिए। तो गतिज ऊर्जा का सूत्र होता है हाफ एम वी स्क्वायर। लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो लोकसभा अध्यक्ष हैं हमारी Sumitra Mahajan. Junior hockey world cup कहाँ हुआ था? तो जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था आपका भारत के लखनऊ शहर में। कहाँ हुआ था? भारत के लखनऊ शहर में। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन है? तो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं विप्लव कुमार देव। कौन है? विप्लव कुमार देव। और गवर्नर कौन है? तथागत रॉय। तो कहीं दोस्तों गवर्नर पूछा गया था, कहीं मुख्यमंत्री पूछा गया था। अलग-अलग जोन के ये क्वेश्चंस हैं, इसलिए ये दोनों में लेकर आया हूँ। अगला क्वेश्चन है, यूनिलीवर कंपनी के सीईओ कौन है? तो यूनिलीवर कंपनी के सीईओ हैं संजीव मेहता। कौन है? संजीव मेहता। अमोनिया का अणुभार कितना होता है? तो अमोनिया का अणुभार जो होता है वो सत्रह पॉइंट जीरो थ्री वन होता है। एक रिएक्शन भी दोस्तों आई थी कि NaOH plus HCl को अगर मिलाया जाए तो क्या मिलेगा? तो वो मिलेगा दोस्तों सॉल्ट, NaCl, ये Na है और ये Cl, तो NaCl मिलके बनाएंगे NaCl और बाकी का ये दोनों बच मिलके बनाएंगे H2O यानी कि जल। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है 2020 का कैलेंडर कब रिपीट होगा? 2020 का कैलेंडर कब रिपीट होगा? देखिए दोस्तों 2020 जो है वो एक लीप ईयर है। क्या है? लीप ईयर है, है ना। और लीप ईयर का जो कैलेंडर है वो हमेशा 28 साल बाद रिपीट होता है। कितने साल बाद? 28 साल बाद रिपीट होता है। इसलिए 2020 का जो कैलेंडर है वो कब रिपीट होगा? वो होगा 2048 में। 2048 में। जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो वो हैं अमिताभ बच्चन जी। कौन है? अमिताभ बच्चन जी। स्वच्छ राजस्थान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? स्वच्छ राजस्थान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो वो हैं के के गुप्ता। आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा है? तो दोस्तों आवर्त सारणी का पहला तत्व है hydrogen. F is equal to M A में ए क्या है? तो ए होता है त्वरण, F होता है फोर्स और M होता है द्रव्यमान। फ्रेंच ओपन 2017 किसने जीता था? तो वो जीता था राफेल नडाल ने। किसने जीता था? राफेल नडाल ने। अगला क्वेश्चन है, 12 सितंबर 2002 को रविवार था, तो 12 सितंबर 2003 को कौन सा दिन होगा? देखो दोस्तों एक बार फिर से उसी टाइप का क्वेश्चन आ गया, ये किसी और जोन में पूछा गया था, इसलिए मैंने आपको बताया था कि ये 2002 जो है वो लीप ईयर नहीं है। तो जब लीप ईयर नहीं है तो हम क्या करेंगे, इसमें प्लस वन कर देंगे रविवार में, तो आंसर आ जाएगा सोमवार।
आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भार की इकाई क्या है? तो भार की जो इकाई होती है वो किलोग्राम होती है। फीफा कप 2018 किसने जीता था? तो वो जीता था फ्रांस ने। फ्रांस अब तक दो बार फीफा कप जीत चुकी है। उड़ीसा के राज्यपाल कौन है? तो राज्यपाल हैं गणेशी लाल जी। कौन है? गणेशी लाल जी। भारत का सबसे व्यस्त एयरपोर्ट कौन सा है? तो भारत का सबसे व्यस्त जो एयरपोर्ट है वो Indira Gandhi international airport, Delhi. Indira Gandhi international airport Bharat का सबसे व्यस्त एयरपोर्ट माना जाता है दोस्तों। आंसू का पीएच मान क्या होता है? आंसू का पीएच मान होता है 7.4। क्या होता है? 7.4। ड्राई सेल में किस प्रकार की एनर्जी होती है? ड्राई सेल में दोस्तों केमिकल एनर्जी होती है। कौन सी एनर्जी? Chemical energy. Bharat के वर्तमान रक्षा मंत्री कौन है? तो भारत की जो वर्तमान रक्षा रक्षा मंत्री हैं वो हैं निर्मला सीतारमन। कौन है? निर्मला सीतारमन। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। भारत के विदेश सचिव कौन है? भारत के विदेश सचिव हैं दोस्तों विजय गोखले जी। कौन है? विजय गोखले जी। अगला क्वेश्चन है, नालंदा यूनिवर्सिटी में सबसे पहले किस चाइनीज ने भ्रमण किया था? ये थोड़ा हिस्ट्री का क्वेश्चन है दोस्तों। नालंदा यूनिवर्सिटी में सबसे पहले किस चाइनीज ने भ्रमण किया था? तो वो किया था हैंग सेंग ने। किसने? ह्यूएंग सेंग ने। हॉकी वर्ल्ड कप जूनियर 2016 किसने जीता था? वो जीता था दोस्तों भारत ने। एनीथिंग बट खामोश के लेखक कौन है? एनीथिंग बट खामोश जो है एक पुस्तक है, उसके लेखक कौन है? तो इस खामोश शब्द से आपको कुछ पता लग रहा हो दोस्तों। एक हमारे एक्टर हैं जिनका ये खामोश एक जो है डायलॉग बहुत फेमस है, तो वो एक्टर कौन से हैं? वो हैं शत्रुघ्न सिन्हा। तो एनीथिंग बट खामोश किसने लिखी है? शत्रुघ्न सिन्हा ने लिखी है। शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड जो है दोस्तों विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। इसे कौन देता है? इसे सीएसआईआर देती है। आर अश्विन भारत के जो बॉलर हैं उन्होंने 300 विकेट किस मैदान में पूरे किए हैं? तो वो किए हैं दोस्तों नागपुर में। किसके खिलाफ किए हैं? श्रीलंका के खिलाफ किए हैं। टोटल चौवन मैचों में उन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है और डेनिस लिली का जो रिकॉर्ड है उन्होंने तोड़ा है ये। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। संगाई फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो संगाई फेस्टिवल दोस्तों मनाया जाता है मणिपुर में। कहाँ? मणिपुर में। पौधों में बौनापन किस कारण से होता है? इसका उत्तर मुझे नहीं मिल पाया दोस्तों।
ग्लूकोज का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो ग्लूकोज का केमिकल फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, C six H twelve O six. D D T का पूरा नाम क्या है? डीडीटी का पूरा नाम है dichloro diphenyl trichloro ethane, dichloro diphenyl trichloro ethane. Aluminium sulphide का पीएच एसिड या बेसिक में से क्या होता है? तो दोस्तों जो पीएच मान होता है, यदि पीएच मान सात से नौ तक है तो वो सब बेसिक में आते हैं। यदि पीएच मान पाँच से कम है तो वो एसिड में आता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बिजली से लगी आग बुझाने के लिए कौन सी गैस का इस्तेमाल किया जाता है? तो वो दोस्तों फोम या कार्बन डाइऑक्साइड गैस का इस्तेमाल किया जाता है। और रूम टेम्परेचर पर कौन सा मेटल लिक्विड फॉर्म में रहता है? तो वो रहता है दोस्तों मरकरी या पारा। मनुष्य के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? तो वो दोस्तों टोटल चैम्बर होते हैं चार। किसी चीज की पीएच मान यदि चेंज होता है तो उसको पहचानेंगे कैसे? तो वो पहचानेंगे लिटमस पेपर के द्वारा, लिटमस पेपर के द्वारा। मुंबई अहमदाबाद के बीच चलने वाली बुलेट ट्रेन किस देश के साथ मिलकर बन रही है? तो दोस्तों वो जापान के साथ मिलकर बनाई जा रही है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि हम लोग loco pilot के पेपर टू के लिए बहुत जल्द टेक्निकल वीडियोस लाने वाले हैं। तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियो में।